तो देखिए, बहुपदों के संगत आलेख और शून्यकों का ज्यामितीय प्रदर्शन, ये क्या होता है इसको समझने के लिए पहले जो है इसमें लिखा हुआ है संगत आलेख। तो संगत आलेख क्या है, आलेख क्या होता है, इसके बारे में सीखिए। आलेख को इंग्लिश में ग्राफ्स बोला जाता है और इसका परिभाषा होता है आलेख का कि जब दो सरल रेखा एक दूसरे को लंबवत काटती है तो उससे बनने वाली आकृति ही आलेख कहलाती है। कहने का मतलब है इसका कि दो सरल रेखा, सरल रेखा देखिए, एक सरल रेखा मतलब सीधी रेखा, इस तरह से एक रेखा ये हो गया आपका सरल रेखा और एक ये। तो जब दो सरल रेखा एक दूसरे को लंबवत काटती है, लंबवत कहने का मतलब कि एक दूसरे को एकदम सीधा 90 डिग्री के एंगल पे काटती हो। तो देखिए एक सरल रेखा ये खींच दिए और एक सरल रेखा ये हो गई। जब दो सरल रेखा एक दूसरे को लंबवत मतलब कि 90 डिग्री के एंगल पे एक दूसरे को काटती है तो उससे बनने वाली आकृति, देखिए एक आपका क्या बन गया, फिगर बन गया, जैसे आकृति कहते हैं। तो इस आकृति ही क्या कहलाती है, आलेख कहलाती है। तो यही जो है आपका आकृति, ये आलेख है। अब आलेख में देखिए कि ये जो आप रेखा देख रहे हैं, इस रेखा को क्या बोलते हैं, एक्स अक्ष बोलते हैं, एक्स अक्ष। और इस जो सरल रेखा को आप देख रहे हैं इसको क्या बोलते हैं, वाई अक्ष बोलते हैं। ठीक है, यहाँ देखिए इसको लिख लीजिए एक्स अक्ष, अगर इसको इंग्लिश में बोला जाए तो एक्स एक्सिस, और ये जो है आपका वाई अक्ष है, जिसे इंग्लिश में वाई एक्सिस कहते हैं। ठीक है, तो आलेख आपको जब भी बोलेगा खींचने के लिए तो आप दो सरल रेखा खींच दीजिए, एक दूसरे का क्या परपेंडिकुलर होना चाहिए, लंबवत होने चाहिए। तो ये जो आकृति बनेगी यही आपको आलेख जो है कहलाती है। अब इसमें जो इसको क्या बोलते हैं, क्षैतिज बोलते हैं, जो लेटा हुआ है इसको एक्स अक्ष बोलते हैं। और जो उदग्र है, कहने का मतलब है जो खड़ा है, कॉलम की तरह खड़ा है, तो ये आपका वाई एक्सिस है, वाई अक्ष है। अब इसमें जहाँ पे दो सरल रेखा एक दूसरे को काटती है उस पॉइंट को, जो ये पॉइंट आप देख रहे हैं इसको क्या बोला जाता है, इसको मान लीजिए कि ये जीरो लिख दीजिए आप, ये जीरो है, तो जीरो जो है आपका मूल बिंदु कहलाता है। मूल बिंदु, इसे क्या कहते हैं, मूल बिंदु कहते हैं। इंग्लिश में इसे ओरिजिन कहा जाता है।
ठीक है, तो ये आपका ओरिजिन हो गया। कहने का मतलब यहाँ पे जो है आपका इसका जो मान होता है जीरो जीरो होता है। यहाँ पे x का मान भी जीरो होगा और y का मान भी यहाँ पे क्या होगा, जीरो होगा। अब देखिए इधर जो होता है आपका x जो है, ये जो आप ओरिजिन देख रहे हैं, मूल बिंदु देख रहे हैं, मूल बिंदु के दाहिनी तरफ जो x अक्ष होता है इधर, ये सब आपका इधर पॉजिटिव होता है। मान लीजिए कि एक हो गया यहाँ पे, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, इसी तरह से जो है आगे आपको लिखना है। और लेफ्ट साइड एक्स अक्ष के जो मूल बिंदु है इसके लेफ्ट साइड जो है आपका माइनस में एक हो जाएगा, आपका माइनस दो होगा, माइनस तीन होगा, इस तरह से आप आगे जा सकते हैं। और इसको जो है एक्स डैश बोलते हैं, एक्स और एक्स डैश, उसी तरह से वाई और इसको वाई डैश बोलते हैं। अब देखिए ये जीरो हो गया, अब वन लिखना है तो ये आपका वन हो गया, plus one, plus two, plus three. तो वाई में अगर प्लस वन प्लस टू लिखना है तो ऊपर लिखेंगे, अगर माइनस में y minus one minus two लिखना है तो नीचे लिखेंगे। तो यही आपका जो है आलेख कहलाता है। आलेख में एक्स अक्ष होते हैं, वाई अक्ष होते हैं, मूल बिंदु होता है। अब देखिए इसमें शून्य की बात कर रहा है कि शून्य के, तो शून्य का आप पढ़ भी लिए हैं। शून्य को इंग्लिश में जीरोस भी कहते हैं, रूट्स भी बोलते हैं, सॉल्यूशन भी बोलते हैं। तो तीनों में आप कुछ भी बोल सकते हैं, सॉल्यूशंस भी बोलिए, रूट्स भी बोलिए या जीरोस भी बोलिए। तो शून्यक की जो परिभाषा है, वैसी संख्या जिसका मान बहुपद में रखने पर बहुपद का मान शून्य हो जाए उसे ही शून्य कहते हैं। ये तो आप जानते हैं। अब देखिए आलेख के लिए जो है शून्यक क्या होता है इसे समझिए। कोई भी बहुपद x अक्ष को जितनी बार काटेगी वही संख्या उस बहुपद का शून्यक कहलाएगा, या बहुपद का ग्राफ x अक्ष को जितने बिंदुओं पर काटती है या स्पर्श करती है उतने ही बहुपद के शून्यक होते हैं। अब देखिए इस तरह से जो हम खींचे हैं इसमें भी एक सीधी रेखा खींचे हैं, ये भी एक सीधी रेखा खींचे हैं और ये भी एक सीधी रेखा खींचे हैं। तो जो सीधी रेखा का जो ग्राफ बनता है वो किसका बनता है, तो रैखिक बहुपद का बनता है। रैखिक, याद रखिएगा इसको कि रैखिक बहुपद लीनियर जो पॉलिनोमियल होता है उसका जो ग्राफ बनेगा वो हमेशा सीधी रेखा में ही ग्राफ बनती है उसका, इस तरह से। तो रैखिक बहुपद में हम एक चीज़ बताए थे कि इसका जो शून्य की संख्या होती है वो अधिकतम कितना होता है, एक होता है। जीरो भी हो सकता है लेकिन एक से ज़्यादा नहीं होगा। क्यों? देखिए अब इस ग्राफ से पता चल रहा है कि जब भी उसका हम लाइन खींचेंगे, ग्राफ खींचेंगे तो सीधी रेखा में खींचाता है। अगर सीधी रेखा में खींचा हुआ है ग्राफ तो समझ आइएगा कि वो रैखिक जो है बहुपद का ही ग्राफ है। तो सीधी रेखा या तो एक अक्ष के समांतर भी हो सकता है, या फिर तो ऐसे काट सकता है, या ऐसे काट सकता है, या फिर नीचे से ऐसे काट सकता है। तो कहने का मतलब है कि एक अक्ष को नहीं भी काट सकता है, और अगर एक अक्ष को काटा तो सिर्फ एक बार ही काटेगा। क्यों? क्योंकि जब एक सीधी रेखा है तो एक बार काटेगा तो फिर ऐसे तो घूम के जा नहीं सकता है। सीधी रेखा का मतलब क्या हुआ कि एक सीधा लाइन होना चाहिए।
तो रैखिक बहुपद का जो अधिकतम शून्यक होता है वो एक होता है, जीरो भी हो सकता है, ठीक है, इस ग्राफ से देख करके। अब देखिए आपके पास फिर जो है तीन हम आलेख खींचे हैं। अब इसमें हम आपको एक ग्राफ बनाते हैं जो कुछ इस प्रकार से है, और आपको कोई बोल दे कि बताइए कि इस ग्राफ में कितने शून्यक हैं, तो आप कितना बताइएगा। तो हम देखेंगे कि जो एक्स अक्ष है उसको जो है ग्राफ कितनी बार काट रहा है। तो एक बार देखेंगे कि इस बिंदु पर भी काटा है और एक इस बिंदु पर भी काटा है। तो जब इस ये जो ग्राफ है आपको ये एक्स अक्ष को दो बिंदुओं पर काटा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इस आलेख में शून्यकों की जो संख्या है वो कितनी है, दो है। तो इस ग्राफ में शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, तो दो। अब इसमें देखिए कि एक आपको ग्राफ जो है इस तरह से बना के दे दिया और बोल देगा कि बताइए कि इसमें शून्य की संख्या कितनी है। तो आप एक्स अक्ष को देखेंगे कि ग्राफ जो है कितनी बार काट रहा है, तो देखेंगे कि एक भी बार जो है इस पर टच भी नहीं कर रहा, तो काटेगा कहाँ से, ये काट भी नहीं रहा है, टच भी नहीं कर रहा है, तो इसमें कहीं भी नहीं टच किया है, इसका मतलब है कि इसमें शून्य की जो संख्या है जीरो है। फिर आपको जो है एक इसी ग्राफ को आपको इस तरह से दे दें और पूछेगा कि बताइए कि इस आलेख में शून्य की संख्या कितनी है। तो हम देखेंगे कि जो एक्स अक्ष है, इस एक्स अक्ष में ग्राफ जो है एक्स अक्ष को कितनी बार टच कर रहा है या तो फिर काट रहा है। तो देखिए यहाँ से आया और इस बिंदु पर जो है स्पर्श किया, इसको स्पर्श करके फिर वापस चला गया, तो स्पर्श भी कर दिया, इसका मतलब है कि इसमें शून्य की संख्या जो है एक है। तो अगर आपको इस तरह का ग्राफ दिखे तो इसे बोलते हैं परवलय, इंग्लिश में से बोला जाता है पैराबोला, पैरा पैराबोला, ठीक है। जैसे रैखिक बहुपद के लिए आपको बताया कि इसको क्या बोलते हैं, सरल रेखा, स्ट्रेट लाइन ही होती है। तो उसी तरह से अगर इस तरह की आकृति का कोई आकृति आपको दिखाई दे तो इसे बोलते हैं परवलय बोलते हैं हिंदी में, और इसको इंग्लिश में बोलते हैं पैराबोला। तो अब देखिए कि पैराबोला जो है ग्राफ है, तो इस ग्राफ में या तो ऐसे हो सकता है, या फिर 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 ऐसे हो सकता है, यही ना होगा। तो हम देख रहे हैं कि ये जो आप ग्राफ बनता है, इससे जो ग्राफ बनता है ये अधिक से अधिक दो बिंदु को काट काट सकता है। देखिए यहाँ भी दो बिंदु को काटा, यहाँ भी दो बिंदु को काटा। अब जो है इस तरह से ग्राफ बन गया तो हो सकता है कि इस एक्स अक्ष कोई काटे भी नहीं। यहाँ पे जब इस तरह से ग्राफ बन गया तो ये एक्स अक्ष को कहीं पर भी काट नहीं रहा है। इसमें भी देखिए अगर इस तरह से बन गया ग्राफ तो एक्स अक्ष को सिर्फ एक बार काट रहा है। तो द्विघात बहुपद के लिए हम बता रहे हैं, Quadratic polynomial के लिए जो आपका ग्राफ बनेगा उस इसी प्रकार से बनता है, उसका जो ग्राफ होता है इस तरह से होता है। तो द्विघात बहुपद के लिए शून्यक जो है आपका जीरो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, न तो दो। हम शुरू में भी आपको बताया था कि द्विघात बहुपद का जो अधिकतम शून्यक होगा, ज़्यादा से ज़्यादा जो शून्यक होगा दो होगा, दो से ज़्यादा नहीं होगा। तो देखिए जब इस तरह के ग्राफ है तो इस तरह से अगर आप देखें कहीं भी ग्राफ तो ये द्विघात बहुपद का ग्राफ होगा, इस तरह से होगा तो द्विघात बहुपद का ग्राफ होगा, ये भी जो है आपका द्विघात बहुपद का ही ग्राफ होगा। कहता है कि निम्नांकित बहुपदों पी एक्स के आलेख देखकर बहुपदों के वास्तविक शून्यकों की संख्या बताइए। पहला प्रश्न में आपका एक जो है आलेख दिया हुआ है और इसमें एक ग्राफ जो बनाया है देखिए इस तरह से बनाया है। तो कह रहा है इसमें शून्य की संख्या कितनी है, आलेख को देखिए और शून्य की संख्या बताइए। हम देख रहे हैं इसमें कि एक्स अक्ष को ये जो ग्राफ है सिर्फ एक बार जो है यहाँ पे काटती है, इसलिए इसमें शून्य की जो संख्या है आपका कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। इसका आंसर जो है एक होगा। एक इसलिए हुआ क्योंकि एक्स अक्ष को सिर्फ एक बार जो है ग्राफ जो है काट रहा है। अब इसमें देखिए आलेख है, आलेख में ग्राफ आपका बना हुआ है और इसमें शून्य की संख्या बताना है। तो आलेख में देखिए कि जो एक्स अक्ष है, इस एक्स अक्ष को जो ग्राफ है कितनी बार जो है काट रहा है। तो देखिए एक इस बिंदु पे काट रहा है, एक यहाँ पे काट रहा है। तो एक्स अक्ष को ग्राफ दो बार काट रहा है, इसका मतलब है कि इसका जो शून्यक होगा वो कितना होगा, दो होगा। इसका आंसर दो है। तीसरा देखिए कि इसमें शून्य की संख्या कितनी है से पूछ रहा है। तो इसमें देखिए एक्स अक्ष है, तो एक्स अक्ष को देखिए कि ग्राफ जो है कितनी बार प्रतिच्छेद करता है। तो एक बार यहाँ पे काट रहा है, एक बार आपको यहाँ पे प्रतिच्छेद करता है और एक जो यहाँ पे करता है, यानी कि ग्राफ जो है ये एक्स अक्ष को तीन बार प्रतिच्छेद करता है। इसका मतलब है कि इस आलेख में शून्य की संख्या तीन है। फिर एक आपका जो है चौथा जो प्रश्न है, इसमें एक ग्राफ बना हुआ है इस तरह से और कह रहा शून्य की संख्या बताइए। आलेख को देखकर कि इस बहुपद में शून्य की जो संख्या वो कितनी है। तो इसमें देखिए एक्स अक्ष को देखिए यहाँ पे प्रतिच्छेद किया और यहाँ पे प्रतिच्छेद किया, यानी कि एक्स अक्ष को ग्राफ जो है दो बार काटता है। तो इस आलेख में ये बहुपद जो है, ये बहुपद के शून्य की जो संख्या होगी वो कितना होगा, दो। पांचवा प्रश्न देखिए, एक आलेख है, आलेख में आपका ग्राफ जो है कुछ इस तरह से बना हुआ है। अब इसमें कह रहा है कि शून्य की संख्या कितनी है। तो इसमें देखेंगे कि एक्स अक्ष को ग्राफ जो है काटता है कि नहीं काटता है। तो देखिए कहीं भी टच है, कहीं भी टच नहीं है, ये ऊपर से जो है आपको पार कर गया है, यानी कि एक्स अक्ष को कहीं भी ये जो है ग्राफ जो है काट नहीं रहा है। इसका मतलब है कि इसमें शून्य की जो संख्या होगी वो क्या होगी, जीरो होगी। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं, छठा प्रश्न। इसमें भी आपका एक आलेख है और एक ग्राफ जो है आपको खींचा हुआ है। अब कह रहा है कि इसमें शून्य की संख्या कितना है। तो देखिए ग्राफ जो है एक्स अक्ष को कहाँ पे काट रहा है, तो मूल बिंदु पे काट रहा है। तो एक बार काटा, इसका मतलब है कि इस आलेख में इस बहुपद के शून्य की जो संख्या है वो कितनी है, एक है।
अब इसमें देखिए आलेख है, आलेख में आपका ग्राफ कुछ इस तरह से बना हुआ है। तो इसमें देखेंगे कि एक्स अक्ष कोई ग्राफ जो है सिर्फ यहाँ पे एक बार काट रहा है, इसका मतलब है कि इसमें जो शून्य की संख्या है वो एक है। आठवां प्रश्न है कि इसमें पूछ रहा है कि शून्य की संख्या बताइए। तो ग्राफ को देखिए कि एक्स अक्ष को कहाँ कहाँ पे काट रहा है, तो ये आपका एक्स अक्ष होता है, ये एक्स अक्ष पे आपको देखिए यहाँ पे काट रहा है, फिर आपको यहाँ भी काट रहा है, फिर यहाँ भी काट रहा है। इसका मतलब ये ग्राफ जो है एक्स अक्ष को एक दो तीन बिंदुओं पर काट रहा है। इसका मतलब है कि ये जो आलेख है इसमें ये बहुपद के शून्यकों की जो संख्या होगी वो तीन होगी। क्यों तीन हुआ? क्योंकि तीन जगह प्रतिच्छेद कर रही है। तो यही।